भारतीयों के लिए नई खुशखबरी, भारतीयों के लिए अब हो गया श्रीलंका में भी visa free. आज से हम लोग दो दिन पहले हम लोगों ने एक सेशन किया था जिसमें हम लोगों ने देखा था कि ईरान से भारतीयों को अब मिल गया visa free, यानी कोई भी व्यक्ति यदि भारत से बिलोंग करता हो और उसे ईरान घूमना हो तब उसे visa के बनाने की जरूरत नहीं है। पहले क्या होता था कि visa पासपोर्ट बनाने में ही तीस चालीस हजार रुपया चला जाता था उस व्यक्ति का, और वहां जाके घूमे क्या खाक, तीस चालीस हजार रुपया इधर चला गया, बाकी बात जो रेस्ट बचा वो इधर उधर किराया वगैरह फ्लाइट वगैरह सारा कुछ में खर्च हो जाता था। लेकिन अब यह बड़ा खुशखबरी दे रहा है अगल बगल के देश हमारे, जो क्या हो रहा है कि यहाँ पे visa माफ हो रहा है, चाहे वह ईरान हो चाहे वह श्रीलंका हो, इन सारे देशों में क्या हो रहा है हमारे दिन प्रतिदिन ये visa माफ होते जा रहा है। अब हम लोगों को समझना है कि ये लोग visa क्यों माफ कर रहे हैं। ईरान में किस प्रकार से visa माफ हो गया था और उसका मुख्य रीजन क्या था visa माफ करने का, उसमें से मुख्य रीजन था कि उसका इकोनॉमी यानी ईरान की अपनी इकोनॉमी बनाए रखने के लिए वहां पर ज्यादा से ज्यादा विदेशी मुद्रा को एकत्र करना, जिससे कि पर्यटक से आता है और पहला तेल बेचकर आता है, दूसरा पर्यटक से आता है। तो वहां पे क्या था, तेल बेचने से उसका अर्थव्यवस्था चल नहीं रहा था बढ़िया से। अब वहां पे पर्यटक को वो बढ़ावा देने की कोशिश कर रहा है ईरान। इसी प्रकार से अब जो यहाँ पे जो श्रीलंका है, अब श्रीलंका की अर्थव्यवस्था कैसे चलती है भैया, अब जैसे हम लोग भारत अपने ही देश को देखते हैं, हमारे अपने देश में अर्थव्यवस्था कैसे चलती है, हम लोग बहुत सारे चीज़ को मैन्युफैक्चर करते हैं, बहुत सारे जो कंपनियां हैं यहाँ पे आके अपने कारें बनाती है, यहाँ पे सेल करती है, वहाँ पे टैक्स भरती है। इस प्रकार से बहुत सारे चीज़ें जो यहाँ पे बेची जाती है इंडिया में, और उससे क्या होता है भारत की अर्थव्यवस्था चलती है। और बहुत योगदान है किसानों का, और यहाँ पे एजुकेशन फील्ड का भी बहुत सारा योगदान है भारत की अर्थव्यवस्था में। और इसके साथ ही साथ विदेश में रह रहे और इसके साथ ही साथ दूसरे देशों में रह रहे भारतीयों का भी काफी बड़ा योगदान है, जो दूसरे देशों से पैसा कमाकर इंडिया में भेजते हैं, इनका भी एक अहम रोल है। इसके साथ साथ अब हम लोग चलते हैं श्रीलंका पे। श्रीलंका में क्या होता है कि वहाँ की जो मुख्य रूप से अर्थव्यवस्था टिकी हुई है वो पर्यटक पर पहला बात टिकी हुई है, और दूसरा बात है तो दूसरा वहाँ नारियल पर टिकी हुई है। नारियल भी वहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाया जाता है, हालांकि नारियल को हम लोग बहुत बड़ी मात्रा में इंक्लूड नहीं कर सकते हैं, एक दो परसेंट में इंक्लूड कर सकते हैं, लेकिन जो मुख्य रूप से जो श्रीलंका का जो अर्थव्यवस्था टिका हुआ है वो टिका हुआ है किस पर, पर्यटक पर। अब पर्यटक जाएंगे कहाँ से, दूसरे देश से तो आएंगे नहीं बहुत ज़्यादा। अब अमेरिका से कोई पर्यटक तो जल्दी से आएगा नहीं, कहाँ पे, श्रीलंका में। अब आएगा तो अगल बगल देश से ही आएगा। जैसे अभी फिलहाल क्या हुआ, बहुत सारे भारतीय होते हैं जो इंडोनेशिया जाते हैं, इंडोनेशिया बाली वगैरह घूमने जाते हैं, बाली बहुत ही सुंदर जगह है, वहाँ पे जाते हैं घूमने के लिए, और भी देश के कई कई कोने में जाते हैं घूमने के लिए दूसरे देशों में। इसी प्रकार से श्रीलंका का भी काफ़ी कुछ ऐसे जगह है जहाँ पे क्या होता है कि वो घूमने के लिए बहुत फेमस है, जैसे अनुराधा पार्क है श्रीलंका का, बहुत ही फेमस है। इसी प्रकार से वहाँ पे क्या होता है कि भारत के लिए श्रीलंका क्या किया, अब इनके लिए यहाँ पे फ्री कर दिया visa. सोचा कि बहुत सारे लोग क्या होता है visa वीजा के चक्कर में तीस चालीस हजार रुपया इधर उधर पास हो जाता है, उसके लिए वो घूमने नहीं आते। तीस चालीस हजार में अगर वो घूम के चल जाएंगे मेरे लिए बहुत बढ़िया बात हो जाएगा, मेरे पास आ जाएगा चालीस हजार रुपया डायरेक्टली। तो यहाँ पे क्या होता है कि अब ये visa free कर दिया भारत के लिए। इसका मुख्य वजह रहा कि भारतीय पर्यटकों को बढ़ावा देना पहला बात, और दूसरा है कि अपने इकोनॉमी को बूस्टअप करना, और वहां पे क्या करना कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में विदेशी मुद्रा को अर्न करना, कमाना। आज से यदि हम लोग दो साल पीछे देखते हैं, श्रीलंका पूर्ण रूप से दिवालिया घोषित हो चुका था, जिसका अहम रोल रहा था चीन को उसका दिवालिया घोषित करने में, क्योंकि चीन जो भी क्योंकि चीन जो भी देश को जकड़ता है कर्ज के जाल में उसे बर्बाद ही करके छोड़ता है, चाहे वह पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो या फिर कोई भी देश हो, चीन उसे बर्बाद ही पूर्ण रूप से करके निकालता है। जैसे मकड़ी के जाल में जब एक बार कोई शिकार फंस जाता है और उसके पश्चात क्या होता है, वो कितना भी छटपटाता है, लाख छटपटाने के बावजूद भी उसका निकलने की औकात नहीं है कि वहां से छूट जाए मकड़ी के जाल से। उसी प्रकार से चाइना के कर्ज के जाल से कोई भी देश यदि एक बार वो फंस गया तो उसकी इतनी औकात नहीं है कि वो बाहर निकल जाए। इसी प्रकार से चाइना जो है वह फंस गया था किसका, श्रीलंका के जाल में, पूर्ण रूप से दिवालिया घोषित हो गया। दिवालिया घोषित होने का इसका मुख्य वजह रहा लॉकडाउन। लॉकडाउन में क्या हुआ कि पर्यटक श्रीलंका में कोरोना वायरस के कारण से आए नहीं, और लॉकडाउन की वजह से जब पर्यटक नहीं आए इसके वजह से वहां पे मुद्रा काफी कम हो गई, वहां पे जो खाने पीने की जो सामग्रियां थे काफी महंगी होती चली गई। वहां पे यह हालत हो गई थी कि बच्चे एग्जाम फी जमा किए हुए हैं और एग्जाम लेने के लिए पेपर नहीं है, ये हालत हो गई थी श्रीलंका की। और वहां पे श्रीलंका में सरकार भी गिरा। इसी प्रकार से यहाँ पे क्या हुआ कि अभी श्रीलंका का हालत जो है वह धीरे धीरे पटरी पे आ रही है। और पटरी पे आने के पश्चात क्या हुआ, श्रीलंका दुनिया में बहुत सारे देशों के लिए दिमाग लगा रहा है किस प्रकार से ज्यादा पैसा अर्न किया जाए। तो श्रीलंका के खोपड़ी में एक आइडिया आया। आइडिया यह आया कि हम भारत के लिए क्यों ना visa free कर दे, ताकि भारत बड़ी से बड़ी मात्रा में भारतीय हिंदुस्तान सॉरी ये श्रीलंका में आए, यहाँ पे क्या करे, यहाँ पे घूमे फिरे, यहाँ पे पैसा अपना इन्वेस्ट करे, यहाँ पे पैसा क्या हो खर्च करे, जिससे हम लोगों के पास पैसा आ जाएगा। ये श्रीलंका का कहना है। श्रीलंका का भी सोच बहुत बढ़िया है, होना भी चाहिए। भारत के लिए भी यह एक बहुत बढ़िया मौका है कि भारत को भी कुछ ऐसे देश है जिनके लिए visa free कर देना चाहिए। हालांकि भारत जो है इस विषय पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता है, लेकिन भारत को भी इस पर गहराई से सोचना चाहिए। श्रीलंका में घूमने के लिए अब कई पर्यटक वहाँ पे अब बढ़ गए मात्रा, जैसे ही visa free होगी। श्रीलंका में ऐसे कई पर्यटक जगह है जहाँ पे लोग घूमने के लिए जाते हैं, जैसे याला राष्ट्रीय उद्यान है, इसके बाद है पेरिडेनिया गार्डन है, इसके बाद है अनुराधापुर और उसके पश्चात है हार्टन राष्ट्रीय उद्यान। इतने सारे बहुत अहम फेमस फेमस जगह है जहाँ पे लोग घूमने के लिए अक्सर जाते हैं, टूरिस्ट सब, चाहे वह इंडिया से हो या फिर किसी भी देश से हो। अब हम लोगों को ज़्यादा खुश होने की बात नहीं है। ज़्यादा खुश होने की बात क्यों नहीं है कि इंडिया सिर्फ सॉरी ये श्रीलंका सिर्फ इंडिया के लिए ही visa free नहीं किया है, ये दूसरे देशों के लिए पहले से करके रखा हुआ है। किसके किसके लिए कर दिया है? जापान के लिए पहले से फ्री करके रखा हुआ है, चाइना के लिए पहले से फ्री करके रखा हुआ है, पाकिस्तान के लिए पहले से फ्री करके रखू, रखा हुआ है, अब सिर्फ इंडिया के लिए फ्री कर रहा है। इंडिया को मिलाकर टोटल सत्रह ऐसे देश है जिसके लिए श्रीलंका क्या है कि visa free कर चुका है। अब अब सत्रह ऐसे देश है जहां पे जिन लोगों को श्रीलंका में घूमने के लिए visa बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, उन लोग आसानी से सुगमता पूर्वक से वहां के घूम फिर के आ सकते हैं। हालांकि ईरान का श्रीलंका का visa free करने वाला आइडिया आप लोगों को कैसा लगता है, अपने राय कमेंट में जरूर लिखना। और भारत को, भारत सरकार को किन किन देशों के लिए visa free करना चाहिए, कमेंट में अपनी राय जरूर लिखना।